नमस्कार दोस्तों कॉंपेटिशन कम्मुनिटी के इस फास्ट ट्रेक रिविजन कोर्स में आप सभी का स्वागत है आज हम 36 गर की कला एवं संस्क्रिती से रिलेटेट 15 कोशन्स डील करेंगे तो आए देखते हैं पहला कोशन क्या है बस्तर के गोन मुरिया जंजाती के बीच बजाए जाने वाली चार छिद्रो वाली बास्री को क्या कहते हैं इसमें ऑप्शन दिया गया है A. चिटकुल B. बाउंसी C. सुलूट और D. राइगडी तो हम वन बाई वन करके इन सारे ऑप्शन को डील करते हो और देखते हैं इसका सही आंसर क्या है तो देखिए इसमें गोल टुकुले से बना होता है और इसका प्रयोग कप किया जाता है जब कोई भक्ति गायन होता है भजन होता है गीत होता है तो इस प्रकार जश्च गीतों में इस वादियंद्र का प्रयोग किया जाता है एक सपोर्टिंग इंस्टूमेंट की रूप में इसको यूज किया जाने वाली दो हात लंबी चार चिद्रों वाली जो बासुरी होती है उसे क्या कहा जाता है तो इस प्रकार से कोश्चन का आंसर सी हो जाएगा लेकिन ये भी देख लेते हैं कि राइगड़ी क्या होता है जो दंटेश्वरी माता का मंदिर है दंटेवाडा में वहां सुबह और शाम को जम माता की पूजा की जाती है तो इस राइगड़ी बादियंद्र को बजाया जाता है यह तो इस प्रकार से पी साही आसर क्या होगा? अब हम आते हैं अपने नेक्स कोशन पर चाटिस गड़ में रहस लीला किन साशकों के काल से चली आ रही है इसमें ऑप्शन दिया गिया है ए गुप्त काल से बी मराठो के काल से इसी कल्चूरी काल से और इबिटिश काल से तो देखिए इस कोशन का आंसर जानने के लिए हमें यह जाना पड़ेगा कि रहस लीला की उत्पति कहां से हुई तो वैसे तो यह बुंदेल खंड का प्रचलित लोग नाटी है लेकिन हम छतिस गड़ की बात करें तो कृष्ण ल महां कवी बाबू रेवा राम को जाता है और इन्हें ही रतनपूरिया गम्मद और रहस का प्रणेता माना जाता है जो बाबू रेवा राम जी है इनका जन्म 1812 इसवी में रतनपूर में हुआ था देखिए यह समय कौन सा है 1812 इसवी और उस समय मदिश थिस गड़ में यह हम कह सकते हैं दक्षड कोसल का जो एरिया था वहां पर कल्चूरी साशक जो है वो राज्य कर रहे थे कल्चूरियों का यहां पर साशन था तो इस प्रकार से हम यह कह सकते हैं कि इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा option number C कल्चूरी काल से जो बाबू रेवा राम जी है य च्रीमल भागवत के दशम इसकंद के अधार पर पांडूली पर तयार की गई है उसे के कठानक पर अधारी थाए जो रहस है जिसे क्या कहा जाता है यहां पर रहस गुटका कहा जाता है और जितने भी रहस धारी होते हैं वह इस हस्त लिखेत गुटका को अपने साथ रखत सी ममता चंद्राकर और डी दाउ महा सिंग चंद्राकर तो देखिए यह जो नाचा है यह 36 गड़ का सबसे प्राचिन और प्रमुख लोग नाटिया है जिसका आयोजन बस्तर को छोड़के लगबग पूरे 36 गड़ में किया जाता है नाचा में केवर पूरुष पार्टिसि है या फिर हम यह कह सकते हैं कि जो भी हमारे समाद में कुरीधिया चल रही है उस पर प्रहार किया जाता है इस नाचा लोग नाटिके जरिये ठीक अब हम ऑप्शन में देखते हैं कि यह जो राम चंद्र देश्मुख हैं इनका जो नाचा पार्टी है उसका नाम है नाचा पार्टी के स्थापना की थी जिसका नाम है रवेली नाचा पाटी उनने सो अठाइस में स्थापना की थी इसका नाम है चिनहारी नाचा पार्टी तो इस परकार से इस और आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नमबर सी ममता चंद्राकर हम अपने नेक्स कोशन पर आते हैं बस्तर संभाग में प्रथम मड़ाई का आयोजन कहां किया जाता है इसमें अप्शन दिया गिया है नारायनपूर बी के मतलब के बारी के बाहरी तो बाकी मेलो की तरह ही दिखता है लेकिन इसमें आदिवासी संस्कृती और धार्मिक्ता का अपूर्व संगम देखने वो मिलता है जो सबसे पहली मड़ाई होती है बस्ता संभाग की जगडलपूर के समीब केशरपाल में केशरपालिन मंदिर है वहां मा केशरपालिन के सम्मान में भड़ती है उसके बाद बाकी स्थानों पे मड़ाई का आयोजन किया जाता है तो देखें यहां पर ऑप्शन दिया गया है नरायनपूर करलोज मड़ाई कानवरी माहा के पहले रवी वार को जो के शरपाल है इस कोशन का सही आंसर है उसका जो मड़ाई है वो अगहन पूर्णिमा को इसका आयोजन किया जाता है तो इस प्रकार से देखिए सबसे पहले किसका मड़ाई लगता है केशरपाल का लगता है फिर कांकेर का देन नारायनपूर का मड़ाई और उसके बाद केश काल में मड़ाई का आयोजन किया जाता है तो इस प्रकार से इस question का सही answer क्या हो जाएगा option number D next question है बस्तर में मुरिया दरबार का आयोजन कब किया जाता है इसमें option दिया गया है A. गोंचा पर्व के आउसर पर B. मड़ाई के आउसर पर C. फसल कटाई के आउसर पर D. बस्तर दशहरा के आउसर पर तो इसका सही answer होगा D. बस्तर दशहरा के आउसर पर अब इसका सही answer बस्तर दशहरा के आउसर पर कैसा होगा ये देखते हैं तो बस्तर में पहली बार मुरिया दरबार का जो आयोजन है वो जब 1876 में मुर्या विद्रो हुआ था उस समय वहां के जो आदिवासी लोग थे उनके मन में जो भी अंसतोष था जो भी समस्याए थी उनको सुनने के लिए और उसके नीरा करण के लिए पहली बार 1876 में मुर्या दरबार का आयोजन किया गया था और उसके बास से लगा प्रती वश बस्तर में मुर्या दरबार का आयोजन किया जाता है जो बस्तर के अneemwhat कंगे बहां शाम को पाज बजेंस क्या जाता है पहले क्या होता था इस मुर्या दरबार में कि जो भी तक के ग्राम की जो मुखिया हुआ करते थे वह अपने ग्राम की पूरी समस्याओं को लेकर यहां पर हाजिर होते थे राजा के समक्ष उसे रखते थे और उसका नीराकरण किया था जाजा के द्वारा लेकिन वर्तमान में चुकि राजा की शक्तियां कम हो चुकी है तो अब वहां श्वाचन नंबर D अब अपने नेक्स कोशन पर विचार करें यहां पर चार कथन ंदिये एगा है चार स्टेटमेंट पहली करें जीटानी का त्यवहर कार्थ को मनाया जाता है बिद्धा ति क्यों जो है को मंडब बनाकर श्री लक्षमिन अरुकर की जाती माता तुलसी और सालिग्राम भगवान का किया जाता है और इनकी पूजा की जाती है ऐसा कहा जाता है कि इस दिन जितने भी देवी देवता होते हैं वो उठ जाते हैं और जितने भी वैवाही कारिये हैं वो भी यहां से स्टार्ट हो जाते हैं दूसरा जो कथन है वह कृष्ण जनमास्टर में की दिन भूजली विसर्जन क किया जाता है तो इस प्रकार से यह बनाया जाता है जो एक्टी जिसे हम क्या कहते हैं अक्षे ट्रितिया बहिसाख शुकलत तुह को मनाया जाता है तो यह स्टेटमेंट भी क्या हो गया गलत हो गया चौथा स्रामड मास के अम्मभस्या के दिन सवना ही अंकन किया जाता हैसा को जितनी भी आसूरी शक्तियां होती वह तंत्र मंत्र और जादू टोना जो है वह सिद्ध करती है तो पूरे गाउं को सुरक्षित करने के लिए जो बैगा होता है वो क्या करता है टंत्र मंत्र से गाउं को बांगता है और घर को सुरक्षित करने के लिए जो भी घर के लोग होते हैं वो लोग क्या करते हैं अपने घर के बाहर की दिवारों पर गोबर से प्रेत का अंकन करते हैं चित्र बनाते हैं जिसे क्या कहा जाता है समनाही अंकन कहा जाता है तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि इसका पहला statement और चौथा statement जो है सद्य है आगे क्या दिया गया है कोशन में सही कथन का चैन कीजिए तो देखिए यहां पर option है केवल वन भी है एक और टीन सी है एक टीन और चार और डी है एक और चार तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा जैसे कि मैंने आपको बताया कि पहला और चौथा स्टेट्मेंट सही है दूसरा और तीसरा स्टेट्मेंट जो है गलत है तो इस प्रकार से इसका सही आंसर हो जाएगा फस्ट एन फोर ऑप्शन नमबर डी अब हम आते हैं अपने नेक्स कोशन पर वर्तमान समय में बस्तर के दशेरे में कितने पहिये वाले रद को खीचा जात हैं इसके तो काक्ति वन्ष का जो चौथा साशक था पुशोत्तम देऊं जब उसने जगनाथ पूरी की यात्रा की थी तब उसे वहां के पुजारी ने रथ पती के उपादी से विभूशित किया था उसे सोला पहियो वाला रथ जो है भेट किया था तो जब यहां पर सोला उसके पाहियो वाला रथ लेकर आए जगदलपूर तो उन्हों ने इसमें से चार पहीये वाले रद को भगवान जगाणात को और पिध कर दिया और 12 माधंदेश्वरी को और पिद कर दिया है कि यहांप्र पर भी यह है कि वस्तषा यह Iya सड़के हैं जगदलपूर की सड़के हैं वह जादा चौड़ी नहीं है तो बारा पहिये वाले विशाल रत को खीचने में समस्याइं होती है वहाँ पर इसलिए क्या होता है कि अश्विन शुक्लत दुतिया से लेकर अश्विन शुक्लत सब्तमी तक लगातार 6 दिनों तक वह मार्ग पर खीचा जाता है तो इस प्रकार से बस्तर के दाश़ार में चार पहीए वाले रत को भी खीचा जाता है और अश्विन शुक्लत दशमी से लेकर एकताछी это को दो दिन 8 वाले विशाल रत को खीचा जाता है तो इस प्रकार से अंशव deixacket a a न्पर आ Then हमारा next question है हरेली परवश्च संबंधित निम्हा लिheres फिर वहas? अप्षय को पूज़ है कि क्या कफ़न है यह जो शब्द है इसे आप बिल्कुल भी लड़ांनके रखियागी उपड़ रहे हूंगे तो यह फोलगे प्रिशक अपने कृशि में पूजा करता हैं तो हां यह हरेलियममस्य को तो होते हैं दान की वहाय करने के पुजा करते हैं बैलों की पुजा करते हैं और फसल की अच्छे-वसल की कामना करते हैं तो ये जो कथन है वो सत्य है option number B है इसमें इस अउसर पर घरों में गुड का चीला और पक्वान बनाया जाता है तो हाँ बिल्कुल इस दिन क्या होता है गौव में कुल देवता की पूजा की जाती है और घर में गुड का चीला और पक्वान बनाया जाता है तो ये option B सही है, option number C, इस दिन बस्तर छेत्र में दियारी तिवार मनाया जाता है, तो नहीं, इस दिन बस्तर छेत्र में अमुस्तिहार मनाया जाता है, जहां पर पशु औस दियों की पूजा की जाती है, ठीक, तो ये जो option C है, ये जो है असत्य है, चौथा इसको option भी पढ़ लेते हैं कि यह पर्वा जो हो 36 घडँ अंचल के रूप में दियारी तैवर मनाया जाता है जीए । देखे जोडिया सुवा नृत्य है यह 36 महिलाओं एवं किशोरियों के द्वारा किया जाता है जब यह नृत्य करते हैं तो यह गीत गाते गाते नृत्य करते हैं तो इस प्रकार से सुवा नृत्य भी होता है और सुवा गीत भी होता है ठीक इसका जो आयोजर है महिलाओं कप करती हैं ही बजा बजा करे इसमें किसी भी प्रकार के बाद्य अंत्र का प्रयोग नहीं किया जाता। हमारा अगला विरम घीट कि जाति के लोगों के द्वारा घ्लाओं यहांपर जाती के लोगों के द्वारा गया जाता है इसे जाती का मतलब क्या होता है कि इन लोगों के द्वारा गया जाता है जो जाती है वत देवार जाती की इस्त्रियां होती है उनके द्वारा क्या गीत गया जाता है इस गीत में क्या होता है जितने भी journals क्या मैंनलों समधित कॉन साथन सत्य है क्क पूछा गया निक्स्विस में पूछा गया है पढ़ते हैं इसे यह देवार भाद्रमस की कृष्णपक्ष की सस्टी को मनाया जाता है दूसरा कथे ने इस दिर माता अपनी संतान की लंबी आयों की कामना करते हुए उपवास रखती है तीसरा कथे ने पूजा की आउसर पर भैंस के दूद दही गी का प्रयोग नहीं किया बलराम जी उनके जन्मोत्सों के रूप में मनाया जाता है तो इस प्रकार से जो पहला कथर है वो सद्य है कि हाँ भाद्रमस की कृष्णपक्ष की सस्टी को मनाया जाता यह दिन माता अपनी संतान की लंबी आयों की कामना करते हुए उपवास रखती है तो माता की अगर सं जाएगा गलत हो जाएगा तो में किया जाता में जूते हुए इस थानों का अपना अग्रहान नहीं किया जाता है और तो इसमें क्या लिखा गया कि भैस के दूद्ध दही घी का प्रयोग नहीं किया जाता तो यह भी स्टेट्मेंट क्या हो गया गलत हो गया पूजन में प्रयोग किया जाता है तो हां ऐसा चावल जो हल से जूता नहीं होता है अधरन उसे क्या कहते है पसहर चावल कहते है तो इस दिन पसहर चावल का प्रयोग किया जाता है तो इस प्रकार से इसमें से स्टेट्मेंटा गलत है दूसरा और तीसरा नहीं जो है जो है फूजन में दहखी है केवाल एक डी में आक सीय जो सब्स्कान कघ्एाया निम्नलिखित में से कौन सी गाथा रमायन कालिन कथा पर आधारित है देखिए इसमें option दिया गिया है A. पंडवानी B. फुल कुवर की गाथा C. फुल बासन की गाथा D. भर्धरी की गाथा तो हम option को वन बाई वन करके डील करते हैं देखिए जो पंडवानी है यह महा भारत की कथा पर आधारित है यह जो लोग गाथा है महा भारत की कथा का लोग रूप कहते है इस पंडवानी को option number B. फुल कुवर की गाथा यह मुगल कालिन करेक्टर्स है इसमें जो राजा जगत की बेटी है फुल कुवर इस गाथा में इसके युद्ध पराक्रम का और विर्टा का वर्णन किया गया है इसमें बताया गया कि कैसे जो फुल कुवर है वो मुगलों से युद्ध में ल सीता और लक्षमड के इर्द गुर्द घुमती यह कथा जो है इसमें क्या होता है कि जो माता सीता है वो लक्षमड से फुल बासन नामक फूल को लाने का अरुरोत करती है और जो लक्षमड है वो किस प्रकार बहुत सारी कठनाईयों को पार करके योगी की सहायता से इस अर्थरी और उनकी रानी पिंगला है उसके प्रेम गाथा का वर्णन किया गया है लेकिन यह मुलता है वीर गाथा है यह आप लोग याद रखिएगा तो इस कोशन का सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी फुल बासन की गाथा हमारा नेक्स कोशन है फुल कुमर क प्रेम का पुल कुमर के व्यभायक जीवन का फुल कुमर कर युद्ध परक्रम का तो यहां पर किसका युद्ध परक्रम का वर्णन किया गया है जैसे कि मैंने आपको पिछले में बताया 수िकी जो है उसका राजय मांगते हैं और कुछ. इसके युद्द पराक्रम का यहां पर क्या गया है वर्नन किया गया है नेक्स कोशन है निम्नल धिखित में से बेड़ा किसे कहा जाता है इसमें आप्शन दियागया है रहस्के आयोजन के प्रारंब में गड़ाय जाने वाले प्रतीक किस्तम को भी है रहस के आयोजन करता को सी रहस के आयोजन इस्थल को और डी है रहस के मुख्य पातर को तो यह जो मंच होता है जहां पर रहस का क्या किया जाता है मंचन किया जाता है वहां पर मंच के इसके नीचे रादा कृष्ण की मूर्ती रखी जाती है इनका पूजा किया जाता है जहां पर रहस का आयोजन किया जाता है उसे क्या कहा जाता है तो इस प्रकार इसका सही आंसर क्या हो जाएगा और उसमें जो प्रतीक इस्तंभ गाड़ा जाता है जो कि कदम व्रिक्ष का प्रतीक होता है उसे थुन कहा जाता है ठीक हमारा अगला प्रशन है चत्तिस गड़ में मूलताहक गेहु माटे से बनाये वाले वेंजन है इसमें देखिए पांच वेंजनों के नाम दिए गये हैं कि बोबरा अईरसा चौसेला और देहरूरी आपको कोशन ठीक से पढ़ना है यह ध्यान में रखना है कि सिर्फ गेहु आटे की बात नहीं की गई है उस पूरे जो डिश है उसमें ग्रेहु आटे का इंग्रेडियंट होना चाहिए यह कहा गया है ठीक है तो इस बात को आप इसे बना उजिन होता है यह जो है यह से बना वेंजन होता है जिसे जो से बना होता है जो है वह यह भी तर्लकर बना जाता है सब्सक्राइक होता है कि नमकीं होता है पिर स्थारी ड मलगों क्येता है लेकिन तो इस प्रेकार से देखिए देहरूरी चावल आटे से बनता है, चौसेला भी चावल आटे से बनता है, जो खुर्मी है, यह चावल और गेहू दोनों से बनता है, लेकिन गेहू आटे का भी इसमें क्या होता है, इंडेडियंट होता है, तो इस प्रेकार खुर्मी और बोब तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा सी एक और दो तो यह थे चत्यसगर की कला एवं संस्कृति से रिलेटेड कोश्चन देखें सीजी प्रीलिम्स में जो भी आर्ट एंड कल्चर की बात करें तो इसमें बहुत ऐसे विस्तार पूर्वक कोश्चन नहीं पूसा आता इस स्टे इस प्रकार से दोनों कोश्चन की तयारी करना है कोश्चन सिर्फ घुमाओदार हो सकते हैं लेकिन यह हमारे जो हम पढ़ चुके हैं उससे रिलेटेडी कोश्चन आएंगे और सिंपल होंगे ज्यादा कॉम्प्लिकेड़ कोश्चन नहीं होंगे तो आई होप यह जित्ते को प्रेस करना ना भूले